गुड मॉर्निंग, सुप्रभात आप सभी लोगों को। मैं Bhairav Mewari, Awakening Defence Academy Haldwani से आज फिर से एक बार क्वेश्चन लेके आया हूँ। आइए, हमारे पास क्वेश्चन क्या है, under root minus four into under root minus four का मान है, यानी कि इसको सॉल्व करके इनमें से कोई एक ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। तो वो कौन सा ऑप्शन होगा, आइए हम सॉल्व करके देखते हैं। देखिए, सबसे पहले इसमें लिखा हुआ है minus four into minus four लिखा हुआ है और स्क्वायर रूट है। तो जनरली हमें एक आइडिया आ सकता है, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन हम यहाँ भी कर सकते हैं, या हम फोर फोर ज़ा सिक्सटीन कर सकते हैं और उसका स्क्वायर रूट फाइंड करके हम फोर भी ऑप्शन में टिक कर सकते हैं। लेकिन क्या ये दो ऑप्शन सही होंगे? जी नहीं। कि क्यों नहीं होंगे, आइए सॉल्यूशन देखते हैं। सबसे पहले हमारे पास क्या लिखा हुआ है, हमारे पास लिखा हुआ है under root minus four into फिर लिखा हुआ है माइनस फोर, ये लिखा हुआ है ना क्वेश्चन में। अब क्या करते हैं, जब स्क्वायर रूट के सिंबल को हम रिमूव करेंगे तो माइनस फोर तो अपने प्लेस में रहेगा और इसमें ब्रैकेट का यूज़ कर लेंगे, ये रिमूव होगा तो यहाँ क्या आ जाएगा, वन बाई टू हो जाएगा, एंड इंटू का साइन है तो इंटू का साइन ही रहेगा। माइनस फोर को फिर एक बार हम लिख सकते हैं वन बाई टू लिख सकते हैं। कहने का मतलब वन बाई टू क्यों लिखा, क्योंकि स्क्वायर रूट के साइन को जब हम रिमूव करेंगे तो उसको हम वन बाई टू की पावर के फॉर्म में लिख सकते हैं, है ना। अब हमारे पास ये यहाँ भी माइनस फोर है, यहाँ भी माइनस फोर है। जब किसी नंबर्स में बेस सेम आ जाते हैं, है ना, तो क्या करते हैं हम, बेस सेम होने पर केवल माइनस फोर ही, क्योंकि बेस को वन एक टाइम लिखेंगे, तो फिर हम ब्रैकेट क्लोज कर देंगे और बेस सेम होने पर पावरें क्या हो जाती हैं, ऐड हो जाती हैं। पावर ऐड होने मतलब one by two plus one by two, है ना, one by two one by two, half और हाफ क्या होता है वन, तो माइनस फोर की पावर क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। ये वन आया कैसे, वन बाई टू और वन बाई टू को ये जो पावर है इनको ऐड कर दिया, वन एंड वन कितना हो गया two, two divide by two is equal to क्या आ गया वन, है ना। जो ये, ये वन आया, यही पावर क्या होगी यहाँ इसके ऊपर आ गई है माइनस फोर के ऊपर। और बेस टू टाइम लिखा हुआ था, बेस को हम वन टाइम लिखेंगे क्योंकि बेस सेम है, बेस सेम होने पर पावर ऐड हो जाएंगी। अब ये फाइनल क्या होगा, माइनस फोर की पावर वन होगा, किसी भी नंबर की जब पावर वन होती है तो वैल्यू सेम होती है ना, तो माइनस फोर, इसका मतलब ऑप्शन नंबर बी की, ऑप्शन नंबर बी नहीं, option number C is correct. ठीक है, थैंक यू।